तो खेल नगरी धर्मशाला इन दिनों जो है वो खेलों के लिए मशहूर होती जा रही है। अगर मैं बात आज की करूं तो इन दिनों inter university women weight lifting championship जो है वो धर्मशाला में चल रही है और इस वक्त 75 जो यूनिवर्सिटी हैं उनकी जो स्टूडेंट्स हैं वो यहाँ पर पार्टिसिपेंट्स हैं, पार्टिसिपेट यहाँ पर कर रही हैं। और ख़ास बात यह है कि कुछ चुनिंदा जो पार्टिसिपेंट्स हैं वो हमारे साथ हैं जो कि गोल्ड मेडलिस्ट भी हैं और ये भी कहा जा सकता है कि आने वाली वो देश का भविष्य है। यानी अगर हम ये कहें कि धर्मशाला से ओलंपियन निकल रहे हैं तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगी। चलिए सीधी बातचीत ही हम लोग कर लेते हैं। जी, कहाँ से हैं आप?
ਜੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਮ ਜੀਵਨ ਲਤਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬ ਯੂਨੀਵਰਸਿਟੀ ਚੰਡੀਗੜ੍ਹ ਪੜ੍ਹ ਰਹੀ ਹਾਂ ਤੇ ਫਰੋਮ ਲੁਧਿਆਣਾ।
अच्छा, लुधियाना से। आप कहाँ से?
Punjab University Chandigarh from Ludhiana.
अच्छा, आप भी वहीं से हैं। आप जी?
Punjab Punjabi University Patiala from Bathinda.
अच्छा, आप बठिंडा से।
Punjabi University Patiala from Anandpur Sahib.
जी, आपकी ए, क्या खासियत है, कब से खेलना शुरू किया है, अभी आप कहाँ पर पहुँची हैं और कहाँ से ये शौक लगा था कि हमें जो है वो वेट लिफ्टिंग करनी चाहिए?
ਜੀ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ। ਲਾਸਟ ਟਾਈਮ ਮੈਂ ਗ੍ਰੈਜੂਏਸ਼ਨ ਕਰ ਰਹੀ ਸੀਗੀ ਗੌਰਮੈਂਟ ਕਾਲਜ ਐਂਡ ਉਦੋਂ ਮੈਂ ਪਾਵਰ ਕਰਦੀ ਸੀ। ਇਹ ਮੇਰਾ ਪਹਿਲਾ ਹੀ ਸਾਲ ਹੈ।
अच्छा,
ਵੇਟ ਲਿਫਟਿੰਗ ਦੇ ਵਿੱਚ ਹਜੇ ਮੈਨੂੰ ਦੂਸਰਾ ਸਾਲ ਲੱਗ ਗਿਆ। ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਖੇਡੇ ਸੀ, ਓਨੇ ਤਗੜੇ ਨਹੀਂ ਸੀ।
फिर भी आपने जो अच्छी अचीवमेंट कर ली, गोल्ड मैंने सुना क्या कौन
ਜੀ ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ। ਸਟਰਗਲ, ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਆਇਆ ਸਰ, 76 ਕੈਟਾਗਰੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮੇਰਾ ਗੋਲਡ ਮੈਡਲ ਆਇਆ। ਇਹਦੇ ਲਈ ਮੈਂ ਕਹੂੰਗੀ ਕਿ ਸਟਰਗਲ ਹੈ, ਦੋ ਦੋ ਟਾਈਮ ਸਟਰਗਲ ਕੀਤਾ ਹੈ।
अच्छा, प्रैक्टिस। अच्छा जी, आप क्या कहना चाहेंगी, कहाँ से शुरुआत हुई थी, किसने कहा था ये, किसने आपको कहा था या सजेस्ट किया या स्वतः ही आपको अंदर से आया कि नहीं हमें जो है वो पार्टिसिपेट करना?
हस्बैंड ने किया है।
अच्छा अच्छा,
दो हज़ार इक्कीस से मैंने गेम शुरू की है। तो हाँ जी, पिछली बार इंटर कैलीकट खेली थी मैं इंटरवर्सिटी, उसमें मतलब मेरी कोई प्लेस नहीं थी।
वेट लिफ्टिंग।
तो इस बार मैंने इंटरवर्सिटी के लिए तो सिल्वर मेडल है सेवेंटी वन कैटेगरी में।
अच्छा, 71 में आप
हाँ जी।
कैसा रहता है, टफ रहता है, क्या रहता है ये, क्या करना होता है, जैसे जो कंपटीशन होता है, जो आगे वाला होता है उस वक्त क्या अंदर से जब हम लोग जाते हैं ना स्टेज पे पहुंचते हैं तो उस वक्त क्या चल रहा होता है, मन में क्या चल रहा होता है, कैसे?
नर्वस से हो जाते हैं भी, पता नहीं कैसे लगेगी कैसे नहीं लगेगी।
अच्छा, ये रहता है।
हाँ जी।
क्या ऐसा रहता है कि जब हम लोग स्टेज स्टेज से बाहर जब होते हैं हम लोग तो फुल कॉन्फिडेंट होते हैं, लेकिन जब स्टेज पे पहुंच रहे होते हैं जहां से हम लोगों को ये काम शुरू करना होता है अपना ना, जहां से वेट उठाना होता है, उस वक्त माइंड और बॉडी क्या जवाब दे रही होती है उस वक्त?
नर्वस फील करती है बहुत, पता नहीं क्या होगा।
उस, उसका फिर कहीं ना कहीं अंतर पड़ता है।
हाँ जी, बाद में वो जोश आता है थोड़ा, फिर लगाएंगे ये तो लगाते हैं।
अच्छा, कितनी मरतबा जो है ये हार का सामना करना, फिर उसके बाद फिर ये जीत मिली, गोल्ड आपको मिला है नहीं?
जी, अब पिछले साल मेरा मेडल नहीं आया था, इस बार मैंने हासिल किया गोल्ड मेडल वाशो।
तो जब आप डिसअपॉइंट हुए थे होंगे जब नहीं आया होगा, तो फिर आपने उसके बाद कितना स्ट्रगल किया, उससे पहले किस तरह का स्ट्रगल था, उसके बाद क्या किया आपने? ये ठान लिया था कि भैया हमने गोल्ड लेना ही लेना है?
मैंने स्ट्रगल तो बहुत किया है। आ, पिछले साल हिम्मत नहीं हारी मैंने, जब वाश आउट हुई थी तो मैंने सोचा और करूँगी, और किया और गोल्ड लिया मैंने।
बाकी बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़, जैसे हम बात करें कि साउथ और नॉर्थ यूनिवर्सिटीज़ के जो बच्चे हैं यहाँ पर पहुँचे हुए हैं ना, और कोई ना कोई देखिए हर कोई जो है वो जीत के ही नहीं जाता है, तो उनके लिए किस तरह से मैसेज आप देना चाहेंगे, क्योंकि इस वक्त तो आप गोल्ड जीत चुकी हुई हैं और आप कह रही हैं कि भाई नर्वस तो रहता ही रहता है, तो उसको कैसे कंट्रोल किया करें हम उस वक्त?
कैसे कंट्रोल रखें?
खिलाड़ी को जीत हार का सामना तो करना ही पड़ता है, उसको कॉन्फिडेंस के लिए आगे और मेहनत करनी चाहिए अभी और आगे सक्सेस हासिल करेंगे हम।
आप क्या कहना चाहेंगे ऑल ओवर हम लोग अगर बात करें इस पर कि कितना स्ट्रगल इसके लिए रहता है, कितना तैयार होना पड़ता है फिजिकली भी और मेंटली भी?
सर फिजिकली और मेंटली स्ट्रगल तो बहुत ज़्यादा होता है। मेरी पहली इंटरवर्सिटी थी ये। पिछले साल मैं खेल नहीं पाई थी क्योंकि मेरी एज नहीं आई थी। तो फिर हमारे कोच थे, हमारे भैया थे, उन्होंने मोटिवेट किया कि इस साल मेडल लेना है। तो बहुत स्ट्रगल किया, उनका भी बहुत हाथ है मेरे मेडल के पीछे। स्ट्रगल तो बहुत होता है।
बहुत
हाँ जी। पिछले साल इसी दिन मेरा कंपटीशन था खेलो इंडिया का, उसमें मेरा मेडल नहीं आया था, तो मैं ना टूट गई थी अंदर से बहुत ज़्यादा। इसी दिन था कंपटीशन। और फिर उन्होंने कहा कि अगले साल तो इंटरवर्सिटी के लिए तैयारी कर, नेशनल के लिए। नेशनल में भी मैं खेल नहीं पाई, मेरा बॉडी वेट नहीं आया। तो यहाँ पे आई, यहाँ पे मेरा गोल्ड आया फिर।
यहाँ पर गोल्ड है, तो यहाँ का एनवायरनमेंट ठीक रहा, आपने अनुकूल रहा या नहीं कहीं?
हाँ जी। हाँ जी। यहाँ पे भी हमारे कोच थे, भैया थे, उन्होंने बहुत किया, मोटिवेट किया सबने। जो हमारे यूनिवर्सिटी वाले सर हैं उन्होंने भी बहुत मोटिवेट किया।
बहुत मोटिवेट किया और ये सारी चीज़ें हुई।
हाँ हाँ जी।
मैं एक बात यहाँ पे ये जानना चाहूँगा, स्टडी, क्योंकि देखिए आप लोग स्टूडेंट हैं, स्टडी और ये वाला स्पोर्ट्स वाला ये स्ट्रगल जो है वो कितना, इसमें कितना गैप रहता है, कैसे आप स्टडी कैसे कर पाते हो, कितना टाइम दे पाते हो स्टडी के लिए और स्पोर्ट्स के लिए?
ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਇਹ ਟਾਈਮ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਹੁੰਦੀ ਹੈ। ਮਤਲਬ ਕਹਿ ਸਕਦੇ ਆਪਾਂ ਕਿ ਕਈ ਬੱਚੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਕਹਿ ਦਿੰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਪੋਰਟਸ ਕਰਦਾ ਉਹ ਪੜ੍ਹ ਲਿਖ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ, ਬਟ ਇਹ ਗੱਲ ਨੂੰ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੀ, ਕਿਉਂਕਿ I got 89% in MA post graduation, then I am also sports person, national champion in power lifting, already record ਲਗਾਇਆ ਹੁਣੇ ਬੈਂਚ ਦਾ ਵੀ, ਤੇ ਹੁਣ weight lifting ਦੇ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਹਮਣੇ ਆ। ਦੋ ਟਾਈਮ ਪ੍ਰੈਕਟਿਸ ਚੱਲਦੀ ਆ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਸਟੱਡੀ ਨੂੰ ਵੀ ਮੇਨਟੇਨ ਕਰੀਦਾ ਆ। ਹੋ ਸਕਦਾ ਹੈ, ਸਭ ਕੁਝ ਪੋਸੀਬਲ ਹੈ if you think.
इसके बाद कौन से दरवाजे खुलने वाले हैं, क्योंकि ये इंटर यूनिवर्सिटी है और इसके बाद क्या खुलेगा, कब तक जो यानी अब इससे अगर हम ये देखें कि कितना दूर है ओलंपिक, कितना दूर है हमारे लिए?
ਜੀ ਸਰ, ਬਿਲਕੁਲ। ਦੇਖੋ, ਜੇ ਪਹਿਲੇ ਇਹ ਪੋਸੀਬਲ ਨਹੀਂ ਸੀ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਦੀਦੀ ਨੇ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਸੀਨੀਅਰ ਨੇ, ਬਹੁਤ ਵੱਡੇ ਲੈਵਲ ਦਾ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੈ, ਨੈਸ਼ਨਲ ਲੈਵਲ ਤੋਂ ਵੀ ਉੱਪਰ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਮੰਨਿਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਿ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਹੁਤ ਏਜਡ ਪਰਸਨ ਜਾਂ ਬਹੁਤ ਐਕਸਪੀਰੀਅੰਸ ਜਿਹੜੇ ਪਰਸਨ ਹੁੰਦੇ ਆ ਉਹ ਖੇਡਦੇ ਆ। ਟੋਟਲੀ weight ਦੇ ਵਿੱਚ 28 32 ਮਤਲਬ ਕੁੜੀਆਂ ਆਉਣੀਆਂ ਤੇ ਉਹਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਫਾਈਟ ਕਰਕੇ ਪਹਿਲੇ ਤਿੰਨ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਜਾਂ ਪਹਿਲੇ ਅੱਠ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਉਣਾ ਆ, ਫਿਰ ਉਹ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਖੇਲੋ ਇੰਡੀਆ ਜਾਓ, ਫਿਰ ਅੱਗੇ ਓਲੰਪਿਕ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਾਓ। ਅਗਰ ਮੇਰੇ ਕੋਚ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਇਹ ਕਹਿਣਾ ਸੀਗਾ ਕਿ ਜੇ ਤੂੰ ਸਟੇਟ ਖੇਡ ਸਕਦੀ ਹੈ ਤਾਂ ਤੂੰ ਇਹ ਵੀ ਤੇਰੇ ਲਈ ਔਖੀ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਔਖੀ ਨਹੀਂ ਹੈ। ਬਟ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਖਿਡਾਇਆ, ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਆਏ ਆ। Then ਹੁਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਟਾਰਗੇਟ ਹੋਰ ਦਿੱਤਾ ਕਿ ਹੁਣ ਤੂੰ ਇੰਡੀਆ ਕੈਂਪ 'ਚ ਜਾ ਕੇ ਦਿਖਾਉਣਾ ਹੈ, ਟੋਟਲ ਵਧਾ ਦਿੱਤਾ। Then ਅੱਗੇ ਦੇਖੋ ਹੁਣ ਮਿਹਨਤ ਹੋਰ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਜੇ ਇੱਥੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚ ਸਕਦੇ ਤਾਂ ਉੱਥੇ ਵੀ ਪਹੁੰਚਣਾ ਔਖਾ ਨਹੀਂ ਹੈ।
मैं लास्ट ही पूछना चाहूँगा, Himachal Pradesh का ख़ासतौर पर धर्मशाला के स्पोर्ट्स इंफ्रास्ट्रक्चर को आप कैसे देखती हैं और यहाँ का एनवायरनमेंट कैसा, स्पोर्ट्स जो जो खिलाड़ी होते हैं हमारे स्पोर्ट्स के जो प्लेयर होते हैं ना, और बाकी ये कि क्योंकि यूनिवर्सिटी तो आप लोग जानते होंगे यहाँ पर इनका अपना खुद का कैंपस नहीं, लेकिन फिर भी यहाँ पर ये प्रोवाइड करवा रहे हैं, तो ये सब कैसा है, ऑल ओवर कैसा है?
ਬਿਲਕੁਲ ਸਰ, ਦੇਖੋ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਹੋ ਗਏ ਤੀਜਾ ਦਿਨ ਹੈ ਅੱਜ ਸਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆਇਆਂ ਨੂੰ ਧਰਮਸ਼ਾਲਾ ਹਿਮਾਚਲ। ਵਧੀਆ ਇੱਥੇ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਆ। ਜਿੱਦਾਂ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਕਈ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ 'ਤੇ ਹੁੰਦਾ ਕਿ ਕਿਤੇ ਪਾਣੀ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਰਿਹਾ ਜਾਂ ਕਿਤੇ ਪਲੇਅਰਸ ਦੇ ਬੈਠਣ ਨੂੰ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਚੇਅਰਸ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀਆਂ। ਬਹੁਤ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਇੱਦਾਂ ਦੇ ਹੋਏ ਆ ਸਾਡੇ ਵੀ ਜਿੱਥੇ ਚੇਅਰਸ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀਆਂ ਜਾਂ ਪਾਣੀ ਪੀਣ ਦੇ ਲਈ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਸਟੇ ਲਈ ਮੀਂਹ ਆ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਕਈ ਵਾਰ, ਬੈਠਣ ਲਈ ਜਗ੍ਹਾ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਨਾ। ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਵਧੀਆ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਆ। ਫਿਰ ਰਹਿਣ ਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਵੀ ਕੁੜੀਆਂ ਦੇ ਲਈ ਅਲੱਗ ਕੀਤੀ ਆ, ਆਉਣ ਜਾਣ ਦੇ ਲਈ ਬੱਸ ਆਲ ਓਵਰ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਰਿਹਾ।
सब ठीक था?
हाँ जी, सब ठीक।
कैसा रहा यहाँ का सारा एक्सपीरियंस?
बहुत बढ़िया।
ठीक है यहाँ का?
जैसा।
सर देखिए बच्चे आपके सामने ही हैं, सारे कह रहे हैं कि बहुत क्रेडिट दे रहे हैं। और इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है आपके पास तब ऐसा है, तो अगर इंफ्रास्ट्रक्चर होगा तो किस तरह से आप मैनेज करेंगे, किस स्तर पर लेकर जाएंगे फिर आप स्पोर्ट्स को?
देखिए, सबसे पहले तो केंद्रीय विश्वविद्यालय धर्मशाला के लिए बड़ा गौरव का विषय है कि प्रतिवर्ष हम कोई ना कोई ऐसी इवेंट लेते हैं नेशनल लेवल की, और हम आप ही लोगों की वजह से और जो प्लेयर्स आते हैं और यहाँ की जो हमारी टीम है और जो यहाँ का लोकल जो हमारा प्रशासन है और यहाँ के जो लोकल जो जनता है उनका सहयोग हमें मिलता है। और विशेष करके honourable vice chancellor professor Satyaprakash Bansal ji के मार्गदर्शन में, उनके दक्ष कुशल नेतृत्व में आज विश्वविद्यालय का अपना इंफ्रास्ट्रक्चर ना होते हुए भी हम इस प्रकार की इवेंट कर रहे हैं। और हमें प्रसन्नता है कि यहाँ से ये जो महिला खिलाड़ी 327 खिलाड़ी जो हैं 70 विश्वविद्यालय की आई हैं, ये यहाँ से देश का नेतृत्व करने वाली है। और विशेषकर हमें खुशी की ये भी बात है कि जिस तरह से सरकार द्वारा ये इंफ्रास्ट्रक्चर हमें दिया है खेल का, और यहाँ हम इस प्रकार के खेल की जो इवेंट्स हैं वो कर रहे हैं, इसके इसके लिए धर्मशाला का पूरा जो जो जनता है, प्रशासन है, विशेष करके केंद्रीय विश्वविद्यालय का प्रशासन है, इसके लिए बधाई का पात्र है। और मैं चाहूँगा कि यहाँ आगे आने वाले समय में भी ऐसी अनेक ऐसी प्रतियोगिताएं होती रहें और केंद्रीय विश्वविद्यालय धर्मशाला और विशेष करके हिमाचल देश भर में अपना एक नाम करें।
डेफिनेटली, इसीलिए जो है ना ये धर्मशाला के लोग जो है वो स्ट्रगल कर रहे हैं कि यूनिवर्सिटी जो है वो जानी नहीं चाहिए यहाँ से, किसी और जगह नहीं जानी चाहिए, क्योंकि आप देख सकते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर ना होने के बावजूद भी यूनिवर्सिटी के जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो किस तरह से जो है इतने बड़े स्तर पर साउथ और नॉर्थ यानी इंटर यूनिवर्सिटी चैंपियनशिप यहाँ पर हो रही है। इससे पहले भी यहाँ पर इस तरह की लीग्स हो चुकी हैं और आने वाले समय में जब इंफ्रास्ट्रक्चर आ जाएगा तो फिर तो न जाने किस तरह की स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, बाकी की एक्टिविटीज़ जो है वो यहाँ पर होगी। तो निश्चित तौर पर इनका भी यहाँ पर आंदोलनरत होना बहुत लाजमी है। और फिलहाल देखा जाए तो यहाँ से ही जो है वो गोल्ड मेडलिस्ट निकल रहे हैं और आने वाले समय में नेशनल और इंटरनेशनल तक ये जाने वाले हैं। और निश्चित तौर पर जैसे मैंने पहले ही कहा था कि ओलंपियन भी जो है वो यहीं से रास्ता जो है वो होकर निकल रहा है। धर्मशाला से कैमरा पर्सन राजकुमार कौंडल के साथ बिचित्र शर्मा, News18 हिमाचल।